ब्रमांद के विशाल विस्तार में एक छिपा हुआ रहस्य हमारा इंतजार कर रहा है। ये एक ऐसी पहली है जिसने दशकों से वैग्यानिकों को परेशान किया है और जिसको कहते है दाक मैटर। व्युमोलोजी के नए एपिसोड में आपका स्वागत है। आज के एपिसोड में हम दाक मैटर के बारे में बात करेंगे। दाक मैटर एक अद्रिश्य पदार्थ है जिसमें ब्रमांद का एक महत्वपूर्ण हिस्सा शामिल है। आकाश गंगाओं की अजीबो गरीब गती की व्याख्या करने के लिए पहले इसके अस्तित्व की परिकल्पना की गई थी, लेकिन इसकी वास्तविक प्रकृती मायावी है। वैग्यानिकों का मानना है कि डाक मैटर सामान्य पदार्थ के साथ केवल गुरुत्वाकर्शन के माध्यम से संपर्क करता है, जिससे इसका सी अरीका कंप्यूटर सिम्यूलेशन के माध्यम से है। डाक मैटर के कनों के बीच गुरुविय अंतक्रियाओं का प्रतिरूपन करके, वे ब्रमान की बड़े पैमाने की संरचना को आकार देने में इसकी भूमिका को समझ सकते हैं। अवलोकन संबंधी साक्ष्य भी डाक गूर्नन पर डाक मैटर के गुरुत्वाकर्शन प्रभाव और विशाल आकाश गंगा समुहों के माध्यम से प्रकाश के मुरने का अवलोकन किया है। डाक मैटर के कनों का सीधे पता लगाने के लिए वेग्यानिक गहरे भूमिगत प्रयोग करते हैं। वे अत्यधिक समव अस्थिती का अनुमान इसके गुरुत्वाकर्शन प्रभाव से लगाया जाता है, लेकिन इसकी सटीक संरचना अभी भी अग्यात है। हम लगातार अपने सिध्धानतों को परिश्कृत कर रहे हैं और डाक मैटर के रहस्यों को खोलने के लिए नए सुराग खोज रहे हैं शोदकर्ता डाक मैटर की प्रकृती के बारे में विभिन सिध्धानतों की खोज कर रहे हैं। कुछ का प्रस्ताव है कि इसमें अभी तक खोजे जाने वाले कंशामिल हैं, जबकि अन्य गुरुत्वाकर्शन की हमारी समझ में संशोधन का सुझाव देते हैं। भविश्य के अंतरिक्ष मिशन और वैद्शालाएं, जैसे जेम्स वैब स्पेस टेलिसकोप, हमारे ग्यान की सीमाओं को आगे बढ़ाना जारी रखेंगी और डाक मैटर की प्रकृती में महत्वपूर्ण अंतरद्रिष्टी प्रदान करेगी। जैसे ही हम तारों से भरे आकाश को देखते हैं, हमें उन रहस्यों की याद आती है जो हमारा इंतजार कर रहे हैं। डाक मैटर को समझने की खोज जारी है, क्योंकि वैग्यानिक इसके रहस्यों को उजागर करने का प्रयास करते हैं और हमारे ब्रमान को एक साथ रखने वाले अद्रिश्यत आने बाने पर प्रकाश डालते हैं। डाक मैटर मायावी पहली है जो हमारी लौकिक यात्रा को गहरा करती है। जब तक हम और अधिक नहीं जान जाते, तब तक उत्सुकता बनाए रखिये। वीडियो को अंतक देखने के लिए धन्यवाद। डाक मैटर पर अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में बताएं।